मैं अपने सभी दर्शकों का आज के कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के कार्यक्रम में हम कुछ बहुत महत्वपूर्ण संकल्पनाओं के बारे में जानेंगे और सीखेंगे। क्या आपने कभी सोचा है कि यदि किसी बिंदु आवेश को केंद्र में रखकर समान दूरी पर हम विभव का मान देखें तो क्या वो बराबर होगा? यदि हम उन सारे बिंदुओं को मिला दें जिन पर विभव बराबर है तो क्या यह पृष्ठ कुछ विशेष पृष्ठ होगा? यदि विशेष है तो कुछ इसका नाम भी होना चाहिए। चलिए इन प्रश्नों के उत्तर ढूँढने की कोशिश करते हैं। कोई समविभव पृष्ठ एक ऐसा पृष्ठ होता है जिसकी पृष्ठ के हर बिंदु पर विभव का मान नियत रहता है। किसी एकल आवेश Q के लिए विभव का मान क्या होगा? यह होगा V बराबर one by four pi epsilon naught Q upon R। इससे यह प्रकट होता है कि यदि R नियत है तो V भी नियत रहेगा। तो इस प्रकार किसी एकल आवेश के लिए समविभव पृष्ठ कैसा होना चाहिए? जी हाँ, समविभव पृष्ठ सकेंद्री गोले होंगे, जिसके केंद्र पर वह आवेश स्थित होगा। एक महत्वपूर्ण बात, किसी समविभव पृष्ठ के सभी बिंदुओं पर विद्युत क्षेत्र के अभिलंबवत होता है। अब आप उत्सुक होंगे कि यदि कुछ और आवेशों का निकाय हो तो समविभव पृष्ठ कैसे होंगे? चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं एक समान विद्युत क्षेत्र के कारण समविभव पृष्ठ। इस चित्र में हम देख सकते हैं यदि विद्युत क्षेत्र E x अक्ष के अनुदिश है तो समविभव पृष्ठ x अक्ष के अभिलंबवत अर्थात तल y और z के समांतर तल होते हैं। अब हम एक वैद्युत द्विध्रुव क्षेत्र के लिए समविभव पृष्ठ देख रहे हैं। यहाँ हम देख रहे हैं कि केंद्र में कोई भी समविभव पृष्ठ नहीं है, परंतु ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि द्विध्रुव के केंद्र पर विभव शून्य होता है। बराबर धनात्मक एवं ऋणात्मक आवेश एक दूसरे को प्रभावहीन कर देता है। द्विध्रुव के केंद्र पर विभव शून्य होगा।
क्या दर्शक इसका कारण सोच सकते हैं? द्विध्रुव के कारण समविभव पृष्ठ केंद्र के अभिलंबवत होंगे। दो सर्वसम धनावेशों के क्षेत्र के कारण समविभव पृष्ठ का चित्र आप देख रहे हैं और द्विध्रुव की भांति यहाँ केंद्र पर विभव शून्य नहीं होगा। इस चित्र में दो समविभव पृष्ठ ए तथा बी है। दोनों पृष्ठों के बीच लंबवत दूरी डेल्टा एल है और ये बिंदु P है। समविभव पृष्ठ ए पर विभव का मान V है तथा समविभव पृष्ठ B पर विभव का मान V plus delta V है। डेल्टा V विद्युत क्षेत्र E की दिशा में V में परिवर्तन है। पृष्ठ B पर बिंदु P है। अब विद्युत क्षेत्र के विरुद्ध कोई एकांक धनावेश को पृष्ठ B से पृष्ठ A तक लाया जाता है और इस प्रक्रिया में किया गया कार्य W किसके बराबर होगा? विभवांतर के बराबर होगा V A minus V B. इस प्रक्रिया में किया गया कार्य हम एक और तरीके से लिख सकते हैं और वह किसके बराबर होगा? यह बराबर होगा E into मापांक डेल्टा एल। और हमने ऐसा क्यों लिखा? क्योंकि हम ये जानते हैं कि कार्य बल इंटू विस्थापन के बराबर भी होता है। तो हम यहाँ पर बल इंटू विस्थापन जो कि डेल्टा एल है, बल किसके बराबर होगा? बल बराबर होगा चार्ज इंटू विद्युत क्षेत्र के, और आवेश यहाँ कितना है? आवेश वन कूलम्ब है, इसलिए हम इसको विद्युत क्षेत्र E into मापांक डेल्टा एल के बराबर लिख सकते हैं। अब आगे देखते हैं इस प्रकार E into delta L बराबर V minus V plus delta V, इसको हल करने के पश्चात माइनस डेल्टा वी के बराबर होगा। और अब यह यहाँ स्पष्ट है कि डेल्टा वी ऋणात्मक है तो डेल्टा वी बराबर ऋणात्मक मापांक डेल्टा वी के बराबर होगा। तो अब हम इस समीकरण को दोबारा लिखते हैं और अब हम इसे लिख सकते हैं E बराबर ऋणात्मक delta V divided by delta L बराबर धनात्मक मापांक delta V upon delta L.
इस प्रकार हम विद्युत क्षेत्र तथा वैद्युत विभव से संबंधित दो महत्वपूर्ण निष्कर्षों पर पहुँचते हैं। पहला, विद्युत क्षेत्र उस दिशा में होता है जहाँ विभव में सर्वाधिक ह्रास होता है, और दूसरा, किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र का परिमाण उस बिंदु पर समविभव पृष्ठ के अभिलंबवत विभव के परिमाण में प्रति एकांक विस्थापन परिवर्तन द्वारा व्यक्त किया जाता है। कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं और अब हम आवेशों के निकाय के कारण स्थितिज ऊर्जा का मान ज्ञात करेंगे। पहले हम एक सरल प्रकरण पर विचार करते हैं। इस प्रकरण में आवेश Q1 का स्थिति सदिश R1 तथा Q2 का स्थिति सदिश R2 है। यह स्थिति सदिश मूल बिंदु के सापेक्ष है। आवेश Q1 को अनंत से बिंदु R1 तक लाने में किया गया कार्य शून्य होगा, परंतु यह आवेश अपने स्थान पर एक विभव उत्पन्न करता है और यह विभव का मान क्या होगा? V1 बराबर one by four pi epsilon naught Q one upon R one P. यहाँ R1P दिक स्थान के किसी बिंदु P की Q1 की स्थिति से दूरी है। विभव की परिभाषा से आवेश Q2 को अनंत से बिंदु R2 तक लाने में किया गया कार्य, यह कार्य किसके बराबर होगा? यह बराबर होगा Q2 into विभव जो कि आवेश Q1 ने उत्पन्न किया है। ये किसके बराबर हुआ? One by four pi epsilon naught Q1 into Q two upon R one two. यहाँ R12 बिंदु एक तथा दो के बीच की दूरी है। चूंकि स्थिर वैद्युत बल संरक्षी बल है, यह कार्य निकाय की स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। अतः दो आवेशों Q1 तथा Q2 के निकाय की स्थितिज ऊर्जा यह कितनी होगी? यह U बराबर one by four pi epsilon naught Q one Q two upon R one two. यदि पहले Q2 को लाया जाता है फिर Q1 को, तो क्या उस स्थिति में भी स्थितिज ऊर्जा इतनी ही होगी? जी हाँ, यह स्थिर वैद्युत बलों के लिए कार्य की पथ स्वतंत्रता के कारण होता है, चाहे निर्दिष्ट स्थानों पर आवेशों को किसी भी प्रकार से लाया जाए। इस स्थितिज ऊर्जा के समीकरण को कितनी भी संख्या के निकाय के लिए व्यापक बनाया जा सकता है। अब हम तीन आवेशों Q1, Q2 तथा Q3 की स्थितिज ऊर्जा का परिकलन करेंगे।
पहले Q1 को अनंत से R1 पर लाया जाएगा और इस कार्य का मान शून्य होगा। इसके पश्चात Q2 को अनंत से R2 तक लाते हैं और इसमें किया गया कार्य कितना होगा? यह बराबर होगा Q2 into we one के। किसके इक्वल लिखेंगे? Q2 और one by four pi epsilon naught Q1 upon R one two into Q two. आवेश Q1 तथा Q2 अपने चारों ओर विभव उत्पन्न करेंगे। किसी बिंदु P पर यह विभव कितना होगा? यह विभव होगा V12 बराबर one by four pi epsilon naught Q1 upon R1P plus Q2 upon R2P। Q3 को अनंत से बिंदु R3 तक लाने में किया गया कार्य, और यह कार्य बराबर होगा Q3 into विभव जो Q1 और Q2 ने उत्पन्न किया है। यह बराबर होगा one by four pi epsilon naught Q1 into Q three upon R one three plus Q two into Q three upon R two three. सारे आवेशों को उनकी स्थितियों पर एकत्र करने में किया गया कार्य उस विन्यास की स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है, और यह ऊर्जा कितनी होगी? One by four pi epsilon naught Q one into Q two upon दोनों के बीच की दूरी R one two plus Q one into Q three upon दोनों Q1 और Q3 के बीच की दूरी plus Q two into Q three divided by two और थ्री के बीच की दूरी। आवेशों के निकाय की स्थितिज ऊर्जा के संदर्भ में हम एक महत्वपूर्ण बात यहाँ कह सकते हैं, और बात यह है कि स्थितिज ऊर्जा विन्यास की वर्तमान अवस्था का अभिलाक्षणिक गुण होता है। यह इस बात पर निर्भर नहीं करता कि इस विन्यास को किस प्रकार से प्राप्त किया गया है। अभी हमने आवेशों के निकाय की स्थितिज ऊर्जा ज्ञात की। अब मैं आपसे एक संबंधित परंतु भिन्न प्रश्न पूछती हूँ। किसी दिए गए क्षेत्र में किसी आवेश Q की स्थितिज ऊर्जा क्या होगी? आवेशों के निकाय की स्थितिज ऊर्जा में और दिए गए क्षेत्र में किसी आवेश की स्थितिज ऊर्जा में प्रमुख अंतर यह है कि हम यहाँ पर किसी बाह्य क्षेत्र में आवेश की स्थितिज ऊर्जा ज्ञात करना चाहते हैं। बाह्य क्षेत्र दिए गए आवेशों द्वारा उत्पन्न नहीं किया जाता जिनकी स्थितिज ऊर्जा का हम परिकलन करना चाहते हैं। आवेश Q भी अत्यधिक छोटा है और बाह्य क्षेत्र उत्पन्न करने वाले स्रोतों को प्रभावित नहीं करता।
आवेश Q को अनंत से बाह्य क्षेत्र के किसी बिंदु P तक लाने में किया गया कार्य कितना होगा? यह कार्य Q into we के बराबर होगा। यहाँ VR बिंदु R पर बाह्य विभव है। इस प्रकार यदि Q बराबर 1.6 ten raise to the power minus nineteen coulomb का कोई इलेक्ट्रॉन किसी विभवांतर डेल्टा V बराबर 1 वोल्ट पर त्वरित किया जाता है तो वह ऊर्जा Q into delta we के बराबर होगी। और इसको हम क्या लिख सकते हैं? 1.6 point six into ten raise to the power minus nineteen coulomb into one volt. यह किसके बराबर होगा? 1.6 point six into ten raise to the power minus nineteen joule के बराबर होगा। ऊर्जा के इस मात्रक 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट को हम क्या लिख सकते हैं? 1.6 point six into ten raise to the power minus nineteen joule और इसके रूप में यह परिभाषित करते हैं। इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर आधारित और भी मात्रक होते हैं, जैसे kilo electron volt, mega electron volt, giga electron volt और टेरा इलेक्ट्रॉन वोल्ट इत्यादि। किसी बाह्य क्षेत्र में दो आवेशों के निकाय की स्थितिज ऊर्जा क्या होगी? चलिए इस प्रश्न को हल करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले आवेश Q1 को अनंत से उसके दिक् स्थान R1 तक लाने में किया गया कार्य देखते हैं और यह कार्य होगा आवेश इंटू विभव के बराबर। पहले की ही भांति VR1 बाह्य क्षेत्र का विभव है। आवेश Q2 को अनंत से R2 तक लाने में किया गया कार्य पहले की ही भांति यह Q2 into we are to के बराबर होगा, परंतु Q2 को Q1 के क्षेत्र के विरुद्ध भी कार्य करना होगा और यह कार्य किसके बराबर होगा? यह कार्य बराबर होगा Q1 into Q two upon four pi epsilon naught into आवेश Q1 और Q2 के बीच की दूरी R12. Q2 को दिक् स्थान R2 तक लाने में किया गया कुल कार्य यह किसके बराबर होगा? Q2 VR2 plus Q1 के विरुद्ध किया गया कार्य यानी कि Q1 Q2 upon four pi epsilon naught R12. इस प्रकार निकाय की स्थितिज ऊर्जा विन्यास के निर्माण में किए गए कुल कार्य के बराबर होती है। अतः यह किसके बराबर होगा? Q1 VR1 plus Q2 VR2 plus Q1 Q2 upon four pi epsilon naught R12.
यदि इस विन्यास में दो आवेश प्लस क्यू और माइनस क्यू हो तो क्या आप जानते हैं कि ऐसे निकाय का एक विशेष नाम होता है? जी हाँ, इसे कहते हैं वैद्युत द्विध्रुव। अब हम वैद्युत द्विध्रुव को एक बाह्य क्षेत्र में रखकर उसकी स्थितिज ऊर्जा ज्ञात करेंगे। निकाय में एक आवेश प्लस क्यू तथा दूसरा माइनस क्यू है और इसे एक बाह्य क्षेत्र में रखा जाता है, तो स्थितिज ऊर्जा का मान क्या होगा? एक समान क्षेत्र में द्विध्रुव का नेट बल शून्य होता है, परंतु एक बल आघूर्ण का अनुभव करता है। यह किसके बराबर होगा? यह बराबर होगा P cross E के। यह द्विध्रुव में घूर्णन की प्रवृत्ति उत्पन्न करता है। बाह्य बल आघूर्ण इस प्रकार लगाया जाता है कि इस बल आघूर्ण को यथातथ्य प्रभावहीन कर देता है। द्विध्रुव को कागज के तल बिना किसी कोणीय त्वरण के अत्यंत सूक्ष्म कोणीय चाल से कोण थीटा नॉट से थीटा वन पर घूर्णित कर देता है। इस बाह्य बल आघूर्ण द्वारा किया गया कार्य थीटा जीरो से theta one tau external into D theta, tau का मान हम यहाँ पुट करेंगे P E sine theta D theta, ये थीटा जीरो से थीटा वन, और यह किसके बराबर होगा समाकलन के पश्चात P E cos theta zero minus cos theta one के बराबर। यह कार्य स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। अन्य स्थितिज ऊर्जाओं की ही भांति यहाँ हमें उस कोण के चयन की स्वतंत्रता है जिस पर विभव स्थितिज ऊर्जा यू शून्य माना जाए। एक प्राकृतिक चयन के अनुसार थीटा जीरो बराबर पाई बाई टू लिया जाना चाहिए, तो हम उस ऊर्जा को अब इस प्रकार लिख सकते हैं, यू थीटा बराबर पी ई कॉस, जो अभी चयन किया theta pi by two minus cos theta, और यह किसके बराबर होगा, चूंकि कॉस पाई बाई टू शून्य है तो यह बराबर होगा minus P E cos theta, और आप इसको लिख सकते हैं माइनस पी डॉट ई के बराबर। क्या हमारे दर्शक यह ऊर्जा किसी और प्रकार से भी ज्ञात कर सकते हैं? संकेत के तौर पर आप इनमें जो भी हमने दो आवेशों की बाह्य क्षेत्र में ऊर्जा प्राप्त की थी वही तरीका यहाँ अपना सकते हैं।
दर्शक यह भी सोचने की कोशिश करें कि हमने कोण को पाई बाई टू क्यों चयनित किया स्थितिज ऊर्जा ज्ञात करने के लिए। तो आज के कार्यक्रम में हमने क्या-क्या सीखा? हमने सीखा समविभव पृष्ठ तथा अलग-अलग आवेशों के विन्यास के समविभव पृष्ठ को किस प्रकार चित्र के माध्यम से दर्शाया जा सकता है। हमने आवेशों के विन्यास की स्थितिज ऊर्जा का मान भी ज्ञात किया अलग-अलग परिस्थितियों में। अंत में हमने किसी बाह्य क्षेत्र में रखे एक वैद्युत द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा का भी सूत्र ज्ञात किया। हमारे दर्शकों के लिए एक छोटा सा अभ्यास है। दर्शक यह जानने का प्रयास करें कि एक इलेक्ट्रॉन जो हाइड्रोजन अणु के चारों तरफ घूमता है, उसकी स्थिर वैद्युत स्थितिज ऊर्जा कितनी होगी। जो ऊर्जा की धारणा हमने आज पढ़ी उसी को इस्तेमाल करके आप इसका मान ज्ञात कर सकते हैं। इसी के साथ हम विदा लेते हैं। मिलते हैं अगले कार्यक्रम में। धन्यवाद।